अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to Zarin Saba virtual studio. Zarin Saba virtual studio में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे चैनल को बाकायदगी से देख रहे होंगे। आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोस इसी तरह से मिलते रहें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद press the bell icon to get all the notifications. तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है Faidamand aur Nuqsanda khurdbini jandar यानी useful and harmful microbes, और ये इस चैप्टर का पार्ट फोर है। पार्ट वन, टू और थ्री हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। जमात नहुम के लिए, स्टैंडर्ड नाइन्थ के लिए मजमून है हमारा साइंस, और मैं आपकी मौलाना Zarin Saba from M C G M virtual classroom Mumbai. तो बच्चों आपको याद होगा हमने लास्ट वीडियो में useful micro organisms के बारे में देखे थे, Faidamand khurdbini jandar के बारे में। आज जो है हम Nuqsanda khurdbini jandar के बारे में देखें। हम पार्ट वन, पार्ट टू में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में देख चुके हैं कि अलग-अलग किस्म के खुर्दबीनी जानदार होते हैं और ये खुर्दबीनी जानदार हमारे अतराफ़ में, हमारे माहौल में हर जगह फैले हुए हैं, लेकिन हम इन्हें देख नहीं पाते क्योंकि ये साइज़ में बहुत ज़्यादा ही छोटे होते हैं, इसलिए हम इन्हें नहीं देख सकते। लेकिन अगर हमें इन्हें देखना हो तो हमें बैक्टीरिया या वायरसेस या फंगस या प्रोटिस्ट या अलगाई को अगर हमें देखना है तो हमें इस्तेमाल करना पड़ता है माइक्रोस्कोप। ठीक है, तो ये अलग-अलग किस्म के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, खुर्दबीनी जानदार के मुख्तलिफ़ किस्में हैं जो आपको तस्वीर में नज़र आ रही हैं। फिर हमने लास्ट टाइम पिछले वीडियो में देखे थे, आपको याद होगा, Faidamand khurdbini jandar के बारे में, useful micro organism, जिसमें हमने देखे थे एंटीबायोटिक्स यानी ज़िद्द हयातिया किसे कहते हैं, ज़िद्द हयातिया की दरियाफ़्त जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी सबसे पहले, है ना, और किस तरह से ये हमारे लिए Faidamand है ये खुर्दबीनी जानदार, ये हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं। आप सुनेंगे तो आप ताज्जुब करेंगे कि चूंटियाँ जो होती है वो अपने घर में फफूंद की नशोनुमा करके उससे ग़िज़ा हासिल करती हैं। जो चूंटियाँ होती हैं जब ये अपने घरों में रहती है तो वहाँ पर ये फफूंद की नशोनुमा करती है और उनसे अपनी ग़िज़ा हासिल करती है। तो इसके लिए ये फ-, ये फफूंद जो है चूंटियों के लिए Faidamand khurdbini jandar हो गए।
बाज़ किस्म के भंवरे और कीड़े दरख्त के तने पर उगने वाली फफूंद पर अंडे देकर लार्वों की ग़िज़ा का इंतज़ाम करते हैं। अब बहुत सारे किस्म के भंवरे और कीड़े जो होते हैं वो दरख्तों पर रहते हैं ना, हम देखते हैं। तो ये क्या करते हैं, दरख्तों के तने पर जो फफूंद होती है उस पर ही अपने अंडे देते हैं। फिर उन अंडों से जो है लार्वे निकलते हैं और वो लार्वे जो होते हैं अब वो इतने छोटे होते हैं कि वो कहीं उड़ के या कहीं चल के नहीं जा सकते ना अपनी ग़िज़ा हासिल करने के लिए, तो वो उस फफूंद को ही खाकर अपनी ग़िज़ा हासिल करते हैं। तो ये फफूंद जो होती है ये भंवरों के लिए, कीड़ों के लिए, चूंटियों के लिए Faidamand khurdbini jandar हो गए। लेकिन कुछ Nuqsanda khurdbini jandar भी होते हैं। तो आज हम उन्हीं Nuqsanda khurdbini jandar harmful micro organisms के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बरसात के मौसम में चमड़े की अशिया या टाट में क्या तब्दीली आती है? कभी आपने बरसात के मौसम में देखे हो किस तरह से जो चमड़े की अशिया होती है, जो टाट होते हैं, उस पर आपको ऐसे फफूंद फफूंद लगी हुई वाइट कलर या ग्रीन कलर में नज़र आती है, है ना? ऐसी अशिया आप इसके बाद कितना अरसा इस्तेमाल कर सकते हैं? ऐसी अशिया हम उसके बाद ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल नहीं कर पाते क्योंकि फिर वो ख़राब हो जाती है। यही अशिया सरमा या गर्मा में क्यों नहीं ख़राब होती? क्योंकि सर्दी और गर्मी के मौसम में उनमें नमी नहीं होती। जब इन चीज़ों पे जो चमड़े की अशिया हो या टाट वगैरह हो या गोनी जिसको हम कहते हैं, अगर इस पे नमी लग जाए, पानी लग जाए, तो फ़ौरन उस पे जो है फफूंद आना शुरू हो जाती है, इस तरह से फंगस नज़र आते हैं, है ना, और फिर उसके बाद वो ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन यही अशिया सर्दी के मौसम और गर्मी के मौसम में ख़राब नहीं होती क्योंकि उस वक्त खुश्की होती है, उनमें नमी नहीं होती। आपको पता है फ़िलहाल जो है मॉल्स वगैरह सारे अब तो खुल गए हैं, कुछ दिन पहले तक बंद थे। तो जब ये सारे मॉल्स बंद थे तो इनमें मौजूद जो भी जितने भी आइटम्स होते हैं जो लेदर के बने हुए होते हैं, चमड़े के बने हुए होते हैं, तो ये आइटम्स पर कुछ दिन पहले ये तस्वीरें जो है बहुत ज़्यादा आप लोगों ने देखे होंगे सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। और central AC system shut, it's cause the mould on leather goods, but you at least see this. Imagine when malls open, the fungus in the ducts will fly free in closed atmosphere of malls, entering our respiratory system, leading to major infections. तो ये एक इंसान ने जो है मॉल्स जब बंद होने के बाद खुले थे तो उसने ये ट्वीट किया था और ये तस्वीर डाली थी कि किस तरह से जो मॉल्स इतने दिनों तक बंद थे, एसी बंद था, उसकी वजह से एसी बंद होने की वजह से अंदर जितनी भी चमड़े की अशिया थी, जितने महीनों से बंद थी, उन पर जो है फंगस आ चुके हैं और ये फंगस जो है फिर अगर मॉल खुलेंगे तो हर तरफ फैल जाएंगे और ये हमारे लिए Nuqsanda साबित हो सकते हैं। तो इस तरह की फंगस या फफूंद आपने जो है देखी होगी अपने अतराफ़ में। हवा के में फफूंद के khurdbini बजरे जो है पाए जाते हैं और रुतूबत मिलने पर ये सूती कपड़ों, टाट, चमड़े की अशिया, लकड़ी जैसी बनी कार्बनी अशिया पर नशोनुमा पाते हैं। फफूंद के रेशे इन अशिया में गहराई तक दाखिल होकर खुद की नशोनुमा और अफजाइश करते हैं। इस अमल में अशिया कमज़ोर हो जाती है, इसलिए फफूंद लगे हुए कपड़े, टाट, चमड़े के चप्पल, जूते, पैकेट, बेल्ट वगैरह जो होते हैं वो ज़्यादा दिन तक अच्छे नहीं हो रहते, बल्कि बाद में वो ख़राब होकर खुद ही टूट जाते हैं, फट जाते हैं। इसी तरह लकड़ी की अशिया भी ख़राब हो जाती है। देखिए, कभी आप लोगों ने पाव या ब्रेड लाए होंगे और अगर आप इसको फ्रिज में नहीं रखते हैं, इसको बाहर ऐसे ही दो तीन दिन तक रखें तो वो केक पर या पाव या ब्रेड पर कुछ दिनों के बाद फफूंद आ जाती है। तो वो वहाँ पर आप देख सकते हो कि फफूंद जो है वो कितनी बारीक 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 छोटे छोटे जो है उस पर बजरे होते हैं और अगर आप उसको हाथ से टच करोगे तो वो बजरे जो है फिर फैलना शुरू होते हैं और आपकी उंगलियों पर भी वो लग जाएंगे। तो ये बजरे जो होते हैं ये हवा में हमारे अतराफ़ में मौजूद ही होते हैं और जब इसको रुतूबत मिलती है, थोड़ी सी नमी मिलती है, तो फिर ये सूती कपड़ों पर हो गए, टाट पर हो गया, चमड़े की जो चीज़ें होती हैं, बैग्स होते हैं, जूते होते हैं, उन पर फिर ये नशोनुमा पाने लगते हैं। बाज़ का बाज़ वक्त आपने देखा होगा कि आपकी वालिदा जो है अचार या मुरब्बे का मर्तबान खोलती है तो इसमें काला सुफूफ और कभी-कभी इस तरह की ऊपर सफ़ी सफ़ेद रंग की तह भी जो है हमें नज़र आती है। ये हकीकत में क्या होती है और क्या ऐसी अशिया खाने के लायक क्यों नहीं होती? तो ये ऊपर जो है हमें कभी काला कभी सफ़ेद रंग की जो तह नज़र आती है, असल में ये होती है फफूंद और फिर ये अशिया जो है खाने के लायक नहीं बचती है, ये ख़राब हो जाती है। अचार, मुरब्बा, जेली, सॉस या चटनी जैसी गीली अशिया में भी फफूंद की मुख्तलिफ़ किस्में जो है नशोनुमा पाती हैं। ये ग़िज़ा से तुग़ज़ियाई मादे जज़्ब करके खुद की नशोनुमा और अफजाइश करती हैं। इस अमल के ज़रिए फफूंद से माइकोटॉक्सिन्स नामी जहरीले कीमियाई मादे ग़िज़ा में शामिल होकर ग़िज़ा को जहरीले बनाते हैं। इसलिए फफूंद लगी हुई जो ग़िज़ा होती है वो खाने के काबिल नहीं होती और अगर इस तरह की चीज़ें अगर हम खा लेते हैं तो हमें फूड पॉइजनिंग हो जाती है, इसके बाद हमारी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है और इंसान की इससे मौत भी वाक़ हो सकती है। इसीलिए कभी भी अगर कभी मिठाइयाँ बहुत दिन तक रखी रह जाएँ, ब्रेड्स या पाव बहुत दिन तक खुले रखे रह जाएँ, तो उस पर भी फफूंद आ जाती है। तो ऐसी चीज़ों को खाना नहीं चाहिए, बल्कि इसे उठाकर फेंक देना चाहिए। फफूंद के ज़रिए फैलने वाली बीमारियों के ज़राए और उनकी रोकथाम लिखिए, ये सवाल जो आपकी किताब में दिया गया है। तो fungal infection that you all should be aware of, कौन कौन से किस्म के फंगल इन्फेक्शंस होते हैं? तो बालों में बफा, इसके अलावा दाद, खुजली होती है। आपने इस तरह से देखे होंगे कि गोल कलर का सर्कल जो है अक्सर लोगों के हाथों पे, पैरों पे हो जाता है। तो ये जो दाद होते हैं या खुजली होती है, ये भी एक तरह के फंगल इन्फेक्शंस है। जिल्द पर धब्बे पड़ जाते हैं, बालों में देखो अक्सर किसी किसी के बफा हो जाता है, जिसमें क्या होता है कि उतने हिस्से के बाल जहाँ पे फंगल इन्फेक्शन हुआ है वो निकल जाते हैं और धीरे धीरे ये इन्फेक्शन जो है फैलने लगता है, जिसके बाद पूरे सर के बाल जो है वो चले जाते हैं, इंसान टकला हो जाता है और दोबारा से बाल फिर उस शख्स को नहीं आते। तो ये एक किस्म के फंगल इन्फेक्शन की वजह से होता है और ये फैलता भी है, यानी कोई ऐसा शख्स जिसके बालों में फंगल इन्फेक्शन हो गया हो और अगर हमने उसकी कंघी, उसका टॉवेल इस्तेमाल किए तो हमें भी ये इन्फेक्शन हो सकता है। बिल्कुल वैसे ही अगर किसी को दांत, खाद, खुजली वगैरह की बीमारी हो और हम अपने कपड़े उनके कपड़ों के साथ धोते हैं तो उससे ये बीमारी फैलती है। इसके अलावा मरीज़ और उसकी अशिया में रब्त अगर पैदा हो या हमारा खुला बदन जो है उस हिस्से को मस कर जाए उस इंसान के जहाँ पे उसे दाद या खाद या खुजली हो, तो हमें भी जो है खुजली शुरू हो जाती है। तो इसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए? इसकी रोकथाम के लिए सबसे अहम चीज़ कि सफ़ाई रखनी चाहिए और जिस शख्स को ये बीमारी हो उससे रब्त ना रखा जाए। रब्त नहीं रखना मतलब उससे दूर दूर नहीं रहना है, बल्कि उसका टॉवेल ना इस्तेमाल किया जाए, उसके कपड़े ना इस्तेमाल किए जाएँ। जिस शख्स को ये बीमारी हो उनके कपड़े जो है अलाहिदा से गर्म पानी में धोए जाएं, तो फिर ये बीमारी एक शख्स से दूसरे शख्स को नहीं लगती। तो फफूंद के ज़रिए मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां भी फैलती हैं और उसकी रोकथाम का सबसे आसान तरीका है कि ये जब हम बाहर से घर आएँ तो फ़ौरन हमें जो है अपने पसीने वाले कपड़े उतार देने चाहिए और नहा लेना चाहिए। जितने ज़्यादा हम साफ़ सुथरे रहेंगे हमें फंगल इन्फेक्शंस नहीं होंगे, क्योंकि ज़्यादातर फफूंद के ज़रिए फैलने वाली बीमारियां नम जगहों पर जहाँ पे उन्हें रुतूबत मिलती है, नमी मिलती है, वहीं पर ये फैलते हैं। तो ज़्यादातर ये बीमारी जो है वो फफूंद की वजह से ही होती है।
तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching. उम्मीद है जो कुछ आज आपको बताया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा और अगर आपके इसके ताल्लुक से कोई भी सवालात हैं तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम इंशाल्लाह उसके जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोस इसी तरह से मिलते रहे हैं, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आगे आने वाले तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। अल्लाह हाफिज़।